लेटेस्ट News के लिए सब्सक्राइब करें और News अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार दोस्तों, Clipper28 यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको भूटान देश की जानकारी बताने जा रहे हैं। ये तो सभी जानते हैं कि भूटान भारत के नज़दीक की देश है। भूटान भारत और चीन की सीमा से लगा एक खूबसूरत देश है, जिसे दुनिया सबसे खूबसूरत देशों में से एक माना जाता है। भूटान को थर्ड ड्रैगन की भूमि के रूप में भी जाना जाता है। पूर्वी हिमालय में स्थित भूटान एक ऐसा देश है जिसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में जानना आवश्यक है। भूटान की राजधानी थिम्फू है, जो भूटान के पश्चिम केंद्रीय भाग में स्थित है, जो भूटान का सबसे बड़ा शहर भी है। थिम्फू पहले थिम्बू नाम से जाना जाता था। भूटान ज़्यादातर पहाड़ी भूमि पर स्थित है। भूटान एक पर्वतीय क्षेत्र है जिसके उत्तरी क्षेत्र में ऊंची ऊंची पर्वतें हैं, जिनमें से सबसे ऊंची चोटी कुला कांगरी है, जिस पर अभी तक कोई नहीं चढ़ पाया है। भूटान का 60 से 70 परसेंट जंगल से घिरा हुआ है। यहाँ के अधिकतर लोग खेती पर निर्भर है और यहाँ के लोग हमेशा जंगल बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इसका मानना है कि धरती पर 60 परसेंट जंगल होना जरूरी है। चलिए आपको बताते हैं भूटान के बारे में कुछ दिलचस्प बातें। भूटान दुनिया के एकमात्र देशों में से एक है जहां नागरिकों को पर्यावरण की रक्षा और संरक्षण के लिए एक संवैधानिक दायित्व है। भूटान का संविधान यह बताता है कि देश के 60 प्रतिशत जंगल में रहना चाहिए। भूटान में चीज़ों पर पेनांग छापना अच्छे सौभाग्य का संकेत माना जाता है। 2005 में सभी निकोटीन उत्पादों, नशीले उत्पाद की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने के लिए भूटान दुनिया का पहला देश बन गया था। भूटान राज्य के चीफ को ड्रैगन किंग कहा जाता है। भूटान की मुद्रा भारतीय रुपए के बराबर है। भूटान की राष्ट्रीय पोशाक में विश्व की सबसे बड़ी जेब है, जिसमें वहां के लोग अपना निजी सामान ले जाते हैं। यहां तक उनके बच्चे भी अपनी जेब में पाए जाते हैं। सौ स्वयं सेवकों की एक टीम भूटान में सिर्फ एक घंटे में उनचास हजार छह सौ बहत्तर पेड़ लगाने का रिकॉर्ड बना चुके हैं। भूटान का स्वामित्व देश है जिसे ड्रैगन भूटान शाही राजवंश का आधिकारिक राजवंश का आधिकारिक नाम द्वारा संरक्षित किया गया है। भूटान के अधिकतर लोग खेती करते हैं। भूटान का आधिकारिक धर्म बौद्ध धर्म है और इसकी आधिकारिक विचारधारा खुशी है। इतना ही नहीं, केंद्रीय टेलीविज़न केवल 1999 में भूटान ने शुरू किया था। भूटान की भूमि का 70 प्रतिशत हिस्सा वनों से घिरा हुआ है और भूटान के संविधान के मुताबिक भूटान का 60 प्रतिशत भूमि क्षेत्र जंगल ही रहना चाहिए। भूटान के पास नौसेना या वायुसेना नहीं है। यह वायु समर्थन के लिए भारतीय वायुसेना पर निर्भर करता है।
भूटान में प्लास्टिक की थैलियों पर प्रतिबंध लगा है, वहाँ के लोग कागज़ से बने बैग का इस्तेमाल करते हैं। भूटान को दुनिया में सबसे खुशहाल देश का नाम दिया गया है। दुनिया में दुनिया में तिरालीस भूमिगत देशों में से एक भूटान इंडियाना राज्य के आधे आकार है। भूटान दुनिया का एकमात्र देश है जहाँ तंबाकू की बिक्री प्रतिबंधित है। हैरत की बात यह है कि भूटान में ट्रैफिक लाइट नहीं है, इसलिए सभी धीरे धीरे ड्राइव करते हैं। भूटान में एक उच्च लुप्तप्राय और सांस्कृतिक रूप से पवित्र काली नीली क्रेन के मारने के दोषी को उम्र कैद की सजा सुनाई जाती है। भूटान में सबसे पहले 1974 में विदेशी पर्यटकों को अनुमति दी गई थी। भूटान का राष्ट्रीय पशु टकीन है, जो बकरी और हिरन के जैसी होती है। भूटान के राष्ट्रीय खेल तीरंदाजी और डार्ट्स है। भूटान में बहुत सख्त कानून है और शिकार यहाँ अपराध है। यदि कोई पकड़ा गया तो उसे कम से कम पंद्रह साल की सजा हो सकती है। भूटान दुनिया के एकमात्र कार्बन नकारात्मक देश है, क्योंकि पर्यावरण को बचाने के लिए उनके सख्त कानून है। भूटान दुनिया का प्रमुख पर्यटन आकर्षण स्थल है, जिसे 2014 में एक लाख चौंतीस हजार पर्यटक मिले। भूटान के पर्यटकों के लिए कुछ दर्दनाक नियम है, क्योंकि अगर आप भूटान की यात्रा करते हैं तो आपको टूर ऑपरेटर से यात्रा करनी पड़ती है और प्रतिदिन ढाई सौ डॉलर का भुगतान करना पड़ता है। भूटान भी विशाल पहाड़ों और स्वर्ग जगहों के लिए जाना जाता है। इस देश में सबसे ऊंची पर्वत सात हजार पाँच सौ तिरपन कुल कांगड़ी है। भूटान एकमात्र देश हो सकता है जहां पति को अपना घर छोड़ना पड़ता है और अपनी पत्नी के साथ रहने की जरूरत होती है। भूटान में आधी आबादी सत्रह वर्ष की आयु से कम है। भूटान की सोलह प्रतिशत भूमि खेती करने के लायक, जबकि भूटान की नब्बे प्रतिशत आबादी खेती पर निर्भर है। भूटान खूबसूरत देश है, पर यह दुनिया के सबसे गरीब देशों में से भी एक है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आपको यह बताई गई भूटान के बारे में रोचक बातों से भूटान के बारे में बहुत कुछ पता लग गया होगा और आपकी भूटान से जान पहचान हो गई होगी। यदि आपको इस पोस्ट में भूटान के बारे में रोचक बातें कुछ नया सीखने को मिले या आप कोई और भूटान के बारे में आश्चर्यजनक तथ्य जानते हैं तो, तो उसके बारे में कमेंट में लिख सकते हैं। धन्यवाद।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.